प्रांस के सम्मानित डेलिगेशन्स, फ्रेंड्स, बॉंस्वाब, नमस्कार्ण। सबसे पहले मैं अपने परम्मित्र प्रेजिडेंड मैकरो को हार्दिक धन्यवाद देता हूँ, उन्होंने इस अईतियासिक हरिटेज साइट में मेरे डेलिगेशन का और मेरा बहुत भव्य और भहुत स्ने से स्वागत किया। यह मेरे लिए एक यादगार पल है। जी सेवन समीट के लिए राश्पती मैकरोन भारा, हामंत्रा, भारत और फ्रांस के बीच, स्ट्राटेजिक पांटर्शिप और मेरे प्रती उनके मैत्री भाव का उधारन है। आज हमने बहुत लंबी बातचित की और जी सेवन की जो एजिंडा है, जिसका नेत्रुत तो फ्रांस कर रहा है। उसमें पूरी तरह सफलता मिलें और भारत को जो सहयोग अपेक्षित हैं, वो सहयोग पुर्ण रूप से आपको प्राप्त हो, यह भारत का हमेशा संकल्प रहेगा। बायो डाइवरसेटी हो, क्लाइमेट चेंज हो, कुलिंग और गैस के इश्यूज हो, इन सभी विश्यों पर भारत सद्रियों से, परंपरा से, संस्कृति से, संस्कार से, प्रकृती के साथ तालमेल करके ही जीने के पक्षका रहा है। प्रकृती का विनावस कभी भी मानव कल्यान के लिए उपकारक नहीं हो सकता है। और उन्स विश्य का इनिस्टिव इस जी सेवन समीट में जब हो रहा है, तब भारत को और खुशी के लिए ये पल है। फ्रेंट्स, भारत और फ्रांस के बीच सम्मन्त सैकडो साल पुराना है। हमारी दोस्ती किसी स्वार्थ पर नहीं, बलकि लिबर्टी, इक्विलिटी और फैटेंडिटी के ठोस आदर्सों पर ठीकी है। यही कारण है कि भारत और फ्रांस ने कंदे से कंदा मिलाकर आजादी और लोकतंत्र की रक्षा की है, हाजिजम और एक्स्रिमिजम का मुकाबला किया है। फर्स वर्ल वार के दोरान हजारों भारतिय सहिनिकों का बलिदान आज भी फ्रांस में याद किया जाता है। तो अच्छे इच्छी बाते ही नहीं कि ठोज कदम भी उठाएगे। इंटरनेशनल सोलार एलाइंस भारत और फ्रांस की ऐसी ही एक सफल पहल है। फ्रैंक दोज असकों से हम स्ट्राटिजिक पार्टरशिप की रहा पर चल रहे हैं। आज फ्रांस और भारत एक दुसरे के भरोसे मंद पार्टर है। हमारी कठिनाईयों में हमने एक दुसरे का नजरिया समझा है और साथ भी दिया है। फ्रैंट्स प्रेशिडेंट मेंक्रो और मैंने आज हमारे समंधों के सभी पक्षों पर विस्तार से चलता की। साल 2022 में भारत की आजहादी को 75 साल होंगे। तब तक हमने न्यू इंडिया के लिए कई लक्षर खें हैं। हमारा प्रमुक उद्देश हैं भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर की एकोनोमी बनाना। विकास के लिए भारत की आवश्यक्ताओं में। फ्रेंच एंटरप्राइज के लिए स्वानिम अवसर हैं। अपने आर्थिक सहयोग को बढ़ाने के लिए हम स्कील डवलक्मेंट, सिविल एविशन, आईटी, स्पेस और अन्य भावत से खेत्रों में नए इनिसेटिव के लिए तत्पर हैं। डिफेंस कॉपरेशन हमारे समंधों का एक मजबूत संब है। मुझे पसंदता है कि विभिन परियोजना उपर हम अच्छी प्रगति कर रहे हैं। 36 रफेल में से पहला विमान अगले महिने भारत को सौपा जाएगा। हम टेकनलोजी और को प्रोडक्शन में सयोग बढ़ाएंगे। फ्रांस पहला देश हैं जिसके साथ हमने न्यू जनरेशन सिविल नुकलियर अगरिमेंट साहिंग किया है। हमने अपनी कंप्लियों से अगर किया है। कि वे जेतापूर प्रजेक पर तेजी से आगे बढ़े और बिजली की कीमत को भी धान में रखे। यह भी खुशी की बात है कि दोनों और से टूरिजम में बढ़ोत्री हो रही है। लगबक 2.5 लेक फ्रेंच परियतक और 7 लेक भारतिय परियतक हर वर्ष एक दुसरे के देश में आते हैं। विद्यार्थियों के आदान तुदान को हायर एजुकेशन के खेत्र में विशेस रुप से बढ़ाना चाहिए। 2021-2022 में पूरे फ्रांस में भारतिय सांस्कृतिक फेस्टिवल नमस्ते फ्रांस का अगला एडिशन होगा। मुझे आशा है कि भारत की विविद्यता पून सांस्कृति में ये फेस्टिवल फ्रांस के लोगों की रूची को और गहरा करेगा। मैं जानता हूँ कि योग फ्रांस में बहुत लोग पूरिया है। मुझे आशा है कि फ्रांस में मेरे और भी बहुत से दोस्त इसे स्वस्त जीवन शैली के रूप में अपनाएंगे। फ्रेंड्स मैंने ग्लोबल चैलेंजी के लिए भारत और फ्रांस के स्योग के महत्व के और इशारा किया था। हम दोनों देशों को आतंकवाद और रेडिकलाजेशन का लगातार सामना करना पड़ रहा है। क्रॉस बॉर्डर टर्रिजम का मुकाबला करने में हमें फ्रांस का बहुमुल्य समर्थल और स्योग मिला है। इसके लिए हम प्रसिडेंड मेक्रो का धन्यवाद देते हैं। हमने सिकुरिटी और काउंटर टर्रिजम पर सायोग को व्यापक बनाने का इरादा किया है। मेरिटाइम और साइबर सिकुरिटी में भी हमारे बढ़ते सहीोग को और मजबूत करने का फैसला भी हमने किया है। मुझे प्रसनता है कि साइबर सिकुरिटी और डिजिटल टेक्नलोजी के समन्द में एक नए रोड में पर हम सहमत हुए हैं। इंडियन ओशन खेत्र में हमारा ओप्रेशनल कोप्रेशन तेजी से आगे बढ़ रहा है। इस खेत्र में सुरक्षा और सभी के लिए प्रगती सुनिशित करने में यह सहीोग महत्पपुन होगा। फ्रेंट्स मैं अपने अभिन्द मित्र प्रसेडंट मेक्रो को इस चुनवति पुण समय में एक नए वीजन उत्षा और कुसलता के साथ फ्रांस और जी सेवन के नित्रुत्व के लिए अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूँ। एक्सलेंसी इस प्रयास में 1.3 बिलियन भारतियों का पूरा सहीोग और समर्थन आपके साथ है। हम दोनों देश मिलकर सुरक्षित और समरुद्ध विश्व का मार्ग प्रसस्त कर सकते हैं। वियार्टिज में G7 समीट में भाग लेने के लिए मैं उत्सुख हूँ और इस समीट के लिए आपको और पूरे फ्रांस को अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूँ। आपके स्नेहपूर निमंत्रन के लिए एक बार फिर बहुत बहुत आभार प्रगड करता हूँ। धन्यवाद, मर्शी बको, अवबुआव।